इस्राइल पर अगले 48 घंटे में मिसाइल अटैक हो सकता है यमन के हूती विद्रोहियों ने रविवार की सुबह इसका टेस्ट किया जिसके बाद कहा जा रहा है अगला एक हफता इस्राइल के लिए बहुत मुश्किल भरा होने वाला है दरसल टेस्ट के दौरान यमन के हूती विद्रोहियों को ये पता चल गया कि इस्रेल का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उनकी मिसाइल को ट्रैक कर पाने में फेल रहा है मिसाइल लॉंच होती है और बढ़ जाती है इस्राइल की तरब और फिर इस्रेल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इस्राइल का खौफ है इस्राइल डरा हुआ है ये साइरन की आवास नहीं लग रहा है कि इस्राइल में जैसे कोई चिलना रहा हो बचाओ, बचाओ तोकि इस्राइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इस्राइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल्ड साबित कर दिया है इस्राइल की फॉलादी दिवार में क्रैक आ चुके हैं इस्राइल की मिसाइल रोकने वाली ताकत पूरी तरह डह चुकी है और इस वक्ष सबसे ज्यादा टेंशन में अगर कोई है तो वो है इस्राइल की प्रधान मंत्री बेनियमिन नितन्याहू क्योंकि यमन से हुए हमले पर इस्राइल का मिसाइल डिफेंस 100% फेल हो गया इस्राइल को बचाने वाला अमेरिका इस हमले को नहीं रोक पाया इससे पहले इस्राइल की तरफ जाने वाले ड्रोन और मिसाइलों को ग्राने वाले तीन अरब देश, सौधी अरब, जॉर्डन और मिस्र भी पूरी तरह फेल हो गए इस्राइल पर यमन की तरफ से हुए मिसाइल हमले के बाद की तस्वीरे देखिए रविवार तड़के साड़े छे बजे इसराइल में साइरन बजने लगे और फिर सड़कों और हाईवे पर ये हाल देखा गया लोग बचने के लिए ऐसे छुप रहे थे तेलवीव से लेकर मुदीन शहर ये 40 किलोमीटर का दाइरा ऐसा था जहां इसराइल के मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने इंपक्ट पॉइंट का अंदाजा लगाया इंपक्ट पॉइंट यानि वो जगा जहां मिसाइल गिरने की संभाव ना थी और फिर मिसाइल गिरी कफाड डैनियल में ये जगा इसराइल के बेन गुरियन इंटरनाशनल एरपोर्ट से दस किलूमिटर दूर है यमन के हुटी विद्रोही का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलो मीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सॉनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफ्तार थी एक सेकंड में 3 किलो मीटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्ट्री में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अ और अगर में जौर्डन केलावा इसराइल भी इसमसाइल कुरोगने में नाकाम सावित्वा इसराइल अम मिसाइल के टुक्डे तलाच रहा है लेकिन जो होना था वो हो चुका है वही मिसाइल जिसे वो ट्राक तो कर पाया लेकिन मार नहीं पाया ये इसराइल के लिए बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है यमन की मिसाइल के कुछ टुकडे रेलवे स्टेशन के एसकिलेटर पर भी मिले थे तब यहाँ कोई नहीं था इसलिए घायल कोई नहीं हुआ लेकिन होता तो क्या होता इसलिए कहा जा रहा है कि इसराइल को अब अपने एर डिफेंस की मरमत करने की जरूरत है क्योंकि वो यमन के हमले में पूरी तरह एक्सपोज हो गया है रिपोर्ट है कि इसराइल ने यमन की बलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए 20 एर डिफेंस मिसाइल दागी आसमान में धुए की ये सफेद लकीरे इसराइल की नाकामी साबित कर रही है इसराइल के सिक्योरिटी एक्सपर्ट यौसी मैलमन ने कहा है कि यमन की मिसाइल ने इसराइल के पूरे एर डिफेंस को भेद डाला इस हमले में इसराइल का एरो मिसाइल डिफेंस सिस्टम फेल हो गया इस हमले में इसराइल का डेविड सिलिंग सिस्टम फेल हो गया इस हमले में इसराइल का वर्ल्ल फेमस आईरन डूम भी फेल साबित हुआ है इसराइल ने जिस दिवार को अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया जो दिवार उसने अपने आस्मान के चारों तरफ तयार की थी उसे यमन की एक मिसाइल ने चकना चूर कर दिया है यमन का दावा है कि उसने ऐसी जगा को टार्गेट बनाया जिसकी वज़ा से करीब 25 लाक इसराइली लोगों को शेल्टर में फोरण भागने की जरूरत पड़ी इन्ना थी लामलिया ताटी फी इतार मरहलत खामिसा वजाए तत्वीज लिजहूद अब्ताल गूट सारूखिया इसे कई मिसाइल हैं जिन्ने यमन के हूती विद्रोही अपनी परेड में दिखाते रहे हैं इन सभी पर इरान की छाप लगी हुई है इस बात से तो इरान भी इंकाट नहीं करता चाहे वो बलिस्टिक मिसाइल हो, प्रूस मिसाइल हो या फिर ट्रोन हूती विद्रोहीों के पास बहुत से ऐसे हत्यार हैं जो से इरान के जरीए ही मिले हैं इरान का समर्थन, इसराइल का दूसरा बड़ा खौफ है इसराइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है इन हत्यारों के साथ इमन के हूती विद्रोहीों की सबसे बड़ी डिमैंड है कि इसराइल घाजा पर बंबारी बंद करें जब तक ऐसा नहीं होगा वो इसराइल पर हमले करते रहेगा पश्चिमेशिया की रिपोर्ट्स बताती हैं कि 7 अक्तुबर 2023 के बाद से यमन के उपूती अब तक इसराइल के 80 जहाजों को टारगेट कर चुके हैं यमन के हमले ने युद के दाइरे को दस गुना बढ़ा दिया है पश्चिमेशिया से अमेरिका की जमीन तक इस हमले की धमक सुनाई दे रही है सबसे बड़े खत्रे की घंटी अब संयुक्त राष्ट में भी लगातार बज रही है रात्राख गया बैजार करें था आज़ाव से बाड़ा से G bottleneश गॉफरी को एन घंठेंग काजूआर साथनुनों आज रहा है आपने तेल के कुऊं की चिंता सता रही है क्योंकि यहाँ पर हमला रोकना आसान नहीं होगा दर है कि यमन के हूती अब इसराइल के तेल के कुऊं और गैस फील्ड पर हमले की तैयारी कर रहे हैं भूम अद्दे सागर में इसराइल के कैई तेल और गैस के बंडार है और यहाँ उसके ओल रिक्स पर ड्रोन अटैक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टार्गेट बन सकते है इन पर हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा और रिक्स पर हमले का मतलब है कि इसराइल के एनरजी इंडिस्ट्री की तबाही भूम अद्दे सागर में इसराइल की तमार, लेवियतन और करीज गैस फील्ड है यहाँ इसराइल हर साल 21 अरप क्यूबिक मीटर गैस का उतपादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाती है 19 जॉलाई को जब तलवीव में आधी रात 3 बजे हमला हुआ था तब धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखिर हुआ क्या सड़कों पर लोग बदहवास हालत में नज़र आए इस हमले में एक व्यक्ती की मौत हुई थी यवकि 10 लोग जखमी हुए थे तलवीव में अफरा तफरी मच गई ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराईल को बुरी तरह हिला कर रख दिया लोग सड़कों पर निकलाए सारन बजने लगे आकर इसराईल की राजधानी में दुश्मन का याफा नाम का ड्रोन कैसे घुज गया कैसे इसराईल का सबसे मजबूत किला आग के शोलों से चकना चूर हो गया याफा ड्रोन के बारे में कहा जा रहा है कि ये इरान से मिले ड्रोन की नकल है इसका असली नाम समद 3 है इस ड्रोन के रेंज 2000 किलोमीटर है अब इस ड्रोन का रूप देखिए जिसने इसराईल को चौका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए स्विज नहर के उपर से गुज़रा नीचे अमेरिका के बड़े बड़े वाडशिप देखते रह गए कोई इस ड्रोन को ट्रैक नहीं कर पाया इसके बाद ये ड्रोन धूम अदेखिए सागर की तरफ से इसराईल में घुसा इसराईल के बड़े बड़े रडार इस ड्रोन को नहीं ट्रैक कर पाये और फिर तेलवीव में इस ड्रोन ने अपने टार्गेट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमीटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूती विद्रोही इसराईल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो उसके शेहरी लाके हों चाहे वो उसके ऑईल रिग्स हों या फिर इसराईल के बंदरगा अजेट पर अमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके हैं खजा पर इसराईल के उपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गये हैं 11 महीनों की तवाही का दोर ऐसा चला है कि युद्ध का एपिसेंटर अब घजा से निकल कर इसराईल और लिबनान वॉडर के साथ साथ यमन और लाल सागर में पहुंच किया है नेतनियाहू वोती विद्रोहियों को जिस हुदैदा पोर्ट पर हमले की याद दिला रहे हैं उसकी तस्वीरे देख लीजिए 20 जॉलाई को यही वो हमला था जब इसराइल के फाइटर जेट्स ने यमन के तेल डीपो पर बम गिराए थे और फिर लगा कि जैसे पूरा हुदैदा बंदर का जनने लगा यमन को भी पता लग गया है कि हुदी विद्रूईयों के हमले के बाद जिस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उस से युद घजा के खंडरों से निकल कर अब उसकी जमीन पर पहुँच गया है इसमें कोई शक नहीं है कि यमन का गुस्सा साथवे आस्मान पर है और यमन की पबलिक इस गुस्से का इजहार भी कर रही है घजा को लेकर फैले आकरोश में अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद शुरू कर चुका है इससे पहले हूती विद्रोयों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक है इसमें यमन की बलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीट डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे हैं खतरा अब इसराइल के तेल के को पर मंड़ाने लगा है